धर्म का सिद्धान्त यही है कि ब्राम्वन को यह संभरांत व्यक्ति को यह भगवायन के भक्त को आते हुए देखते ही खड़ा हो जाना चाहिए और ऐसा नहीं करेंगे तो दुख आना ही है कोई संकट आना ही है और आपका पराज है निश्चीत है वे एक प्रश्ण होगा कि इस सधारन व्यक्ति के लिए सिद्धान्त लग सकता है लेकिन जो खूद पुझ्य है बड़े व्यक्ति है तो उनको किसी के सम्मान करने के क्या जरूरत है इस विशाय में सिद्धान्त समझना चाहिए कि जो बड़े लोग है वे बड़े लोग का औ सम्मान करते हैं बलके छोटे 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 लोग तो उस पार अक्षेप करते हैं या उसको कश्ट देने का प्रयास करते हैं लेकिने जो बड़े लोग है पुझ्य व्यक्ति का बहुत सम्मान करते हैं सिद्धान्त दिया गया है कि मान्या ये वही मान्या ना मानम कुरुव अरे सच्चाई तो यह है कि जो बड़ा आदमी है वही बड़े आदमी का सम्मान करता है छोटा आदमी बलके नहीं सम्मान करता है एक उधारण दे रहा है कि रुद्रो भिभरती मुर्धेंदुम श्वरभानुस्तम जिघर्चति सीव जी को देव देव कहा जाता है देवताओं में भी पुझ्य है लेकिन वे चंद्रमा को अपने मस्तक पर धारण करते हैं चंद्रमा देवता है तो उनको मस्तक पर धारण करते हैं बड़े आदमी चंद्रमा का सम्मान कर रहा है लेकिन राहु छोट्र भ्याक्ति वो तो च यही लक्षण है कि बड़े व्यक्ति का, गर्मान्य व्यक्ति का सम्मान करें। और बड़े व्यक्ति का सम्मान करने से बढ़ाई में कोई कमी नहीं आती है, बलके उसकी महिमा और बढ़ जाती है। सीव जी चंद्रमा को मस्तक पर धारण किये हैं, तो छोटे नहीं हो गए, बलके उनकी सोभा बढ़ जाती है। और इसलिए बड़े व्यक्ति का भी दाइत तो है, उसका भी कर्तव्य है कि वे पुझ्य व्यक्ति का सम्मान करें, आदरलिय व्यक्ति का सम्मान करें। और जदि आयशा नहीं करता है, उसको भगवान डंड देते ही है, उसका पराभव होता ही है, उसके जीवन में दुख का बाहुल आएगा ही।